Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक प्लेट टेक्टोनिक है। प्लेट विवर्तनिकी के बारे में आज हम जानने का प्रयास करेंगे। उससे पहले हम सबके लिए एक संदेश, आओ मिलकर हरित व खुशहाल धरती का सपना साकार करें, ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण करें, पृथ्वी को हरा भरा बनाएं, इसमें इसी में हम सबकी भलाई है। तो आज हम Plate Tectonic Theory के बारे में बात करेंगे। प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो है वो पृथ्वी पर विभिन्न भू आकृतियों और विभिन्न प्रकार की भूगर्भिक घटनाओं को समझाने में एक महत्वपूर्ण सिद्धांत के रूप में काम आ रही है। और बहुत सी विवर्तनिक घटनाएं, चाहे वो भूकंप है, ज्वालामुखी है या भ्रंश है या पर्वतों का निर्माण है, महाद्वीप महासागरों का निर्माण है, इस तरह की जितनी भी विवर्तनिक घटनाएं हैं उन सभी घटनाओं को प्लेट विवर्तन सिद्धांत ने बड़ी अच्छी तरीके से बताने का प्रयास किया। तो आज उसी थ्योरी के बारे में हम जानने का प्रयास करते हैं कि प्लेट विवर्तन सिद्धांत क्या है। तो प्लेट विवर्तन जो सिद्धांत है उससे पहले हम ये बात करेंगे कि हमारी पृथ्वी के आंतरिक पृथ्वी के आंतरिक भाग में कुल तीन परतें हैं और केंद्र हैं। तो क्रस्ट या भूपर्पटी, पहली परत क्रस्ट या भूपर्पटी, दूसरी है अधस्तर परावार या मेंटल, और तीसरी परत है भूकेंद्र या भूक्रोड। तो ये तीन हमारी पृथ्वी के आंतरिक भाग में तीन परतें हैं। क्रस्ट का घनत्व जो होता है वो कम है, जबकि क्रस्ट से नीचे की ओर जब हम जाते हैं, मेंटल या कोर की तरफ जाते हैं, तो घनत्व बढ़ता जाता है। तो क्रस्ट से मेंटल और कोर की ओर जाने पर घनत्व बढ़ता है। जैसे आप इस डायग्राम में भी देख पा रहे हो कि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है उन, उसका घनत्व 2.5 से 2.9 के बीच होता है। ओशनिक जो क्रस्ट है उसका घनत्व 3 से 3.3 के बीच, अपर मेंटल जो है उसका घनत्व 3.4 से लेकर 4.4 के बीच। इसी तरह से और नीचे की ओर गहराई पर जब हम जाएंगे तो घनत्व बढ़ता जाएगा और पृथ्वी के केंद्र पर घनत्व लगभग बढ़कर ये 11 से 12 हो जाता है। तो जैसे जैसे हम गहराई की ओर जाते हैं घनत्व बढ़ता है। महाद्वीपीय भागों के नीचे अगर हम क्रस्ट की बात करें तो महाद्वीपीय भागों के नीचे क्रस्ट की मोटाई जो होती है वो अधिक होती है, जबकि महासागर महासागरीय जो भाग हैं उनके नीचे क्रस्ट की मोटाई कम होती है। यानी महाद्वीपीय क्रस्ट की मोटाई ज्यादा जबकि महासागरीय क्रस्ट की मोटाई कम होती है। इसमें भी अगर हम देखें तो ये देखिए, ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है जो आप देख रहे हो, ये महाद्वीपीय, इस डायग्राम में आप देखिए ये महाद्वीपीय क्रस्ट है, इसकी मोटाई ज्यादा है, जबकि ये महासागरीय क्रस्ट है, इस महासागरीय क्रस्ट की मोटाई कम है। तो महासागरीय भागों के नीचे क्रस्ट की मोटाई कम, जबकि महाद्वीपीय भागों के नीचे क्रस्ट की मोटाई अधिक मिलती है।
क्रस्ट और ऊपरी मेंटल, क्रस्ट और ऊपरी मेंटल का जो लगभग 100 किलोमीटर मोटाई तक का जो भाग है, 100 किलोमीटर तक का जो भाग है, उसे हम कहते हैं स्थल मंडल या लिथोस्फीयर। तो क्रस्ट और ऊपरी मेंटल मिलकर बनाते हैं लिथोस्फीयर स्थल मंडल, जिस पर कि हम निवास करते हैं। और इसी 100 किलोमीटर मोटाई वाले दृढ़ भाग को, 100 किलोमीटर की मोटाई वाले पृथ्वी के इसी दृढ़ भाग को प्लेट कहा जाता है। तो प्लेट क्या हुआ, ये इसमें आप देखिए, इस डायग्राम में भी देखिए कि ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट का पार्ट आ गया, इसके बाद इसके नीचे ये ऊपरी मेंटल का लिथोस्फीयर का जहाँ तक का भाग है। तो ये जो पार्ट है इसको सामूहिक रूप से कहते हैं प्लेट। 100 किलोमीटर इसकी लगभग मोटाई मानी जाती है, तो 100 किलोमीटर मोटा भाग प्लेट कहलाता है, जिसमें कि क्रस्ट और ऊपरी मेंटल का भाग शामिल होता है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं प्लेट विवर्तन सिद्धांत के आधारों के बारे में। प्लेट विवर्तन सिद्धांत जो है वो भूगर्भिक घटनाओं की व्याख्या करने वाला एक नवीन सिद्धांत है और इसके आधार में कई अन्य महत्वपूर्ण संकल्पनाएँ और विचार रहे हैं। तो वो कौन-कौन से विचार रहे हैं? पहला है महाद्वीपीय प्रवाह संकल्पना या महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत। तो महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत ने यह साबित किया कि पृथ्वी के जो महाद्वीप और महासागर है वो स्थायी नहीं है, बल्कि उनमें गति होती रहती है, वो गतिशील है और उसी आधार को लेकर प्लेट विवर्तन सिद्धांत आगे बढ़ा। इस डायग्राम में आप देखिए कि लगभग 200 मिलियन वर्ष पहले की ये अवधि आप देखिए, इसमें जो महाद्वीप थे वो 200 मिलियन वर्ष पहले आपस में जुड़े हुए थे, जिसको पेंजिया नाम दिया। उत्तर का भाग अंगारा लैंड और दक्षिण का भाग गोंडवाना लैंड था, इसके बीच में टेथिस भूस्खलन थी। 130 मिलियन वर्ष पहले देखिए आप कि इनका विभाजन हुआ और ये दूर जाने लगे और 70 मिलियन वर्ष पहले ये स्थिति थी। उत्तरी अमेरिका जो था वो पश्चिम की तरफ बढ़ा, दक्षिणी अमेरिका की भी गति हुई, यूरोप और एशिया की गति, अफ्रीका की गति, भारत, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया की भी गति हुई और वर्तमान में ये स्थिति, ये आप देख रहे हो इस डायग्राम में, ये वर्तमान स्थिति हमें फिर प्राप्त हुई। तो इस तरह से महाद्वीपों में गति होती रहती है, महाद्वीप महासागर जो है गति करते रहते हैं, ये इस प्लेट विवर्तन सिद्धांत का आधार बना और अल्फ्रेड वेगनर ने ये महाद्वीपीय विस्थापन थ्योरी का प्रतिपादन किया था। दूसरा इस प्लेट विवर्तन का जो आधार है वो है होम्स का संवहन तरंग सिद्धांत। यानी अल्फ्रेड वेगनर ने यह साबित कर दिया कि महाद्वीप जो है वो स्थिर नहीं है बल्कि गति करते हैं, लेकिन किस शक्ति की वजह से, किस फोर्स की वजह से वो गति करते हैं, इसके लिए प्लेट विवर्तन ने आर्थर होम्स के संवहन तरंग का सहारा लिया और ये संवहन तरंगे जो है वो पृथ्वी के केंद्र में, आप इस डायग्राम में भी देखिए, पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है, उस आंतरिक भाग में इन संवहन तरंगों की उत्पत्ति होती है। पृथ्वी के अंदर मौजूद जो रेडियो एक्टिव पदार्थ है या आंतरिक तापमान जो है, उसकी वजह से यह जो गैसें हैं, ये गैसें हल्की होकर ऊपर उठती है और उसके साथ साथ ये पिघली हुई चट्टानों को भी ऊपर लेके आती हैं, जिनको हम बोलते हैं संवहन तरंगें। तो इस प्रकार की संवहन तरंगें पृथ्वी के आंतरिक भाग से ऊपर आती है और क्रस्ट के नीचे पहुंचकर ये देखिए आप कि विभिन्न दिशाओं की ओर गति करती हैं और जिन दिशाओं की ओर गति करती हैं उसके ऊपर मौजूद जो ये क्रस्ट का भाग है, इस क्रस्ट के भाग को भी उसी ओर ये ले जाती हैं। यानी ये जो संवहन तरंगे, ये संवहन तरंगे क्रस्ट के नीचे पहुंचकर विभिन्न दिशाओं की ओर गति करते हुए ऊपर मौजूद क्रस्ट को भी उन्हीं दिशाओं में, जिस दिशा में ये संवहन तरंगे जा रही हैं, उस दिशाओं की ओर ले जाती है, जिससे कि महाद्वीप या क्रस्ट जो है उनमें वो टूटते हैं या उनका विखंडन होता है और विभिन्न प्रकार की प्लेटों का निर्माण होता है। तीसरा जो इस सिद्धांत का आधार था वो था पूरा चुंबकत्व की संकल्पना। तो पूरा चुंबकत्व ये कहता है कि खास करके मध्य महासागरीय कटक जो है, मध्य महासागरीय कटक के सहारे मेघमा जो है नीचे से ऊपर की ओर प्रकट होता है और ऊपर की ओर प्रकट होने के बाद यहाँ आप ये देखिए इस डायग्राम में कि मध्य महासागरीय कटक के सहारे मेघमा जहाँ दो प्लेटें एक दूसरे के विपरीत दिशा में गति करती हैं, यानी जहाँ पर दो प्लेटें का अपसारी, दो प्लेटों का अपसारी किनारा होता है, वहाँ पर मेघमा ऊपर आता है और प्लेट के किनारों पर आकर जमा हो जाता है। और इन, इस मेघमा में मौजूद जो चुंबकत्व है वो चुंबकत्व भी उसके साथ ही शीतल होने के साथ उसके साथ जमा हो जाता है। तो ये दो यानी रूप में ये जो चुंबकत्व जो है वो इन प्लेटों के किनारों पर जमा होता है। ये कलर आप जो लाइट ब्लू कलर देख रहे हो, नॉर्मल ये चुंबकत्व है, साधारण सामान्य चुंबकत्व है, जबकि ये जो व्हाइट में आप देख रहे हो ये उत्क्रम या रिवर्स्ड मैग्नेटिक एनोमली है। तो ये इस तरह से चट्टानों जो मेघमा है वो मेघमा प्लेटों के किनारे पर आकर जमा होकर चुंबकत्व का निर्माण करता है और सामान्य चुंबकत्व और विपरीत चुंबकत्व के रूप में ये प्लेटों के किनारे पर जमा होते रहते हैं। तो प्लेटों के खास करके अटलांटिक महासागर की जो अटलांटिक महासागर पर दो प्लेटें, एक तो यूरेशियन प्लेट और एक अफ्रीकन प्लेट, एक और अफ्रीकन सॉरी अफ्रीकन और यूरेशियन प्लेट और दूसरी ओर अमेरिकन प्लेट एक दूसरे से जहाँ दूर हटती है, वहाँ के चट्टानों का जब चुंबकत्व निकाला गया तो यही क्रम जो निकल के आया, जिससे भी ये भी साबित हुआ कि प्लेटें वास्तव में गति करती हैं। और चौथा इसका जो आधार था वो था सागर नितल प्रसरण की संकल्पना। तो सागर नितल प्रसरण यानी यही हम मध्य अटलांटिक कटक या मध्य महासागरीय जो कटक है उसी के सहारे ये घटना होती है कि दो प्लेटें जो है विपरीत, इस डायग्राम में आप देख रहे हो, दो प्लेटें विपरीत दिशा में गति करती हैं और मेघमा नीचे से आकर शांत तरीके से महासागरीय तली पर कटक के रूप में जमा हो जाता है। तो ऐसा भू आकार जो है हम अटलांटिक महासागर में स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। अन्य महासागरों में भी ऐसा भू आकार मौजूद है कटक के रूप में। तो <clears throat> जब सागर तली का प्रसार होता है, यानी सागर तली का प्रसार होगा तो सागर का आकार बढ़ेगा और महाद्वीपीय भाग जो है वो एक दूसरे के जो है एक दूसरे से दूर जाते हैं। और जब सागर तली का संकुचन होता है, यानी जब सागर तली में संकुचन होता है तो महाद्वीपीय भाग एक दूसरे के नजदीक आते हैं। तो ये भी ये बताती है कि प्लेटें जो है वो गति करती हैं। तो ये चार आधार थे प्लेट विवर्तन सिद्धांत के, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, होम्स का संवहन तरंग सिद्धांत, पूरा चुंबकत्व की संकल्पना और सागर नितल प्रसरण की संकल्पना। तो इन्हीं चार सिद्धांतों के आधार पर प्लेट विवर्तन की थ्योरी की रचना की गई, जिसने कि पृथ्वी के विभिन्न भू आकारों और उनकी उत्पत्ति से संबंधित समस्या के समाधान का प्रयास किया है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं types of plates and plate boundaries. तो पृथ्वी पर कुल छह प्रमुख छह प्रमुख और 20 से ज्यादा गौण प्लेटों का अब तक पता लगाया जा चुका है कि छह प्रमुख प्लेटें और 20 से अधिक गौण प्लेटें पृथ्वी पर मौजूद है। देखिए वो कौन कौन सी हैं कि ये सबसे ऊपर आप देख रहे हो ये यूरेशियन प्लेट, ये यूरेशियन प्लेट की बाउंड्री आप डायग्राम में आप देखिए, ये यूरेशियन प्लेट है। तो ये यूरेशियन प्लेट, इसके बाद ये अफ्रीकन प्लेट, सबसे ऊपर यूरेशियन अफ्रीकन प्लेट, ये है North American plate, South American plate, ये पैसिफिक प्रशांत प्लेट, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और ये नीचे अंटार्कटिकन प्लेट। तो ये तो होगी छह प्रमुख प्लेटें, Eurasian plate, African plate, Indo Australian plate, Antarctican plate, North American, South American या इसको अमेरिकन प्लेट भी कह सकते हैं हम, और पैसिफिक प्लेट। तो ये तो होगी छह प्रमुख प्लेटें। इसके अलावा कई अन्य छोटी प्लेटें भी और मौजूद हैं, जैसे कि ये आप देख रहे हो यहाँ पर डायग्राम में ये अरेबियन प्लेट, ये <clears throat> छोटी एक इंडियन प्लेट अलग इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट से अलग करें तो फिलीपींस प्लेट यहाँ मौजूद है, ये बर्मियन प्लेट, ये भाग बर्मियन प्लेट का, <clears throat> और ये दक्षिणी अमेरिका के पश्चिम में नाजका प्लेट, और दक्षिणी अमेरिका और अंटार्कटिका प्लेट के बीच में ये स्कोशिया प्लेट, नाजका प्लेट से जस्ट ऊपर कोकोस प्लेट, और दक्षिणी अमेरिकन प्लेट के जस्ट ऊपर है कैरिबियन प्लेट। तो ये कुछ गौण प्लेटें हैं। तो ये सारी प्लेटें जो हैं वो एक दूसरे के संदर्भ में या एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से भी गतिशील रहती हैं, विभिन्न दिशाओं में ये गतिशील रहती हैं और एक प्लेट में गति दूसरी प्लेट में गति उत्पन्न करती है। तो ये प्लेटें स्वतंत्र रूप से भी या एक दूसरे से संयुक्त रूप से भी ये प्लेटें गति करती हैं और इनकी गति की वजह से ही हमारी पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार की भूगर्भिक घटनाएँ घटित होती हैं, विभिन्न प्रकार की विवर्तनिक घटनाएँ घटित होती हैं। प्रकृति के आधार पर यदि हम देखें तो प्लेटें तीन प्रकार की होती हैं। महाद्वीपीय प्लेट, यानी जिस प्लेट के ऊपर मौजूद भू आकार मोस्टली महाद्वीप है, जैसे कि ये यूरेशियन प्लेट, मोस्टली अधिकांशतः ऊपर मौजूद भू आकार यदि महाद्वीप है, स्थल भाग है, तो वो महाद्वीपीय प्लेट कहलाती है। इसी प्रकार से अफ्रीकन प्लेट भी महाद्वीपीय प्लेट का एग्जाम्पल है और जो इंडियन प्लेट है ये भी महाद्वीपीय प्लेट का एग्जाम्पल है। नॉर्थ अमेरिकन और साउथ अमेरिकन प्लेट भी महाद्वीपीय प्लेट की ही एग्जाम्पल है। दूसरी होती है महासागरीय प्लेट, यानी जिस प्लेट के ऊपर मुख्य भू आकार जो है, वो आकृति जो सागर है या महासागर है, तो वो कहलाती है महासागरीय प्लेट। जैसे कि पैसिफिक प्लेट ये महासागरीय प्लेट है। इसी प्रकार से ये नाजका प्लेट जो है ये भी महासागरीय प्लेट है। फिर कोकोस प्लेट हुआ, महासागरीय प्लेट, फिलिपाइन प्लेट, ये इनके ऊपर मुख्य भू आकार क्या है, महासागर है, तो ये महासागरीय प्लेट। और तीसरी होती है महाद्वीप महासागरीय प्लेट, जिनके ऊपर दोनों ही संयुक्त रूप से पाए जाते हैं, जैसे इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, तो ये महाद्वीप महासागरीय प्लेट है। तो प्रकृति के आधार पर प्लेटें तीन तरह की होगी, महाद्वीपीय प्लेट, महासागरीय प्लेट और महाद्वीप महासागरीय प्लेट। वास्तव में देखा जाए तो विवर्तनिक दृष्टि से इन प्लेटों के जो किनारे होते हैं वही सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, यानी इन प्लेटों के जो किनारे हैं उन किनारों पर ही अधिकांश विवर्तनिक घटनाएँ घटित होती है, तो इनके किनारे ही सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। और इन प्लेटों के स्वभाव, इनकी गति, इनकी दिशा और इन प्लेट किनारों व सीमाओं पर घटित होने वाली विभिन्न विवर्तनिक घटनाओं को ही संयुक्त रूप से हम प्लेट विवर्तनिकी या Plate Tectonic कहते हैं। तो प्लेटें निरंतर गतिशील रहती है पृथ्वी की, पृथ्वी पर, और इनके गतिशील रहने के कारण ये प्लेटें, प्लेटों के किनारे कहीं पर तो एक दूसरे से टकराते हैं, कहीं उनके किनारे एक दूसरे से दूर जाते हैं और कहीं एक दूसरे से आगे पीछे या ऊपर नीचे खिसक जाते हैं। तो उस स्थिति में विभिन्न प्रकार की विवर्तनिक घटनाएँ पृथ्वी पर घटित होती हैं। तो इनके किनारे, इनकी गति और इनकी दिशा और इनके स्वभाव का संपूर्ण अध्ययन ही प्लेट विवर्तन कहलाता है। चलिए अब हम बात करते हैं three types of plate boundaries. तो प्लेट के जो किनारे हैं, बाउंड्रीज जो है वो तीन तरह की होती हैं। ये देखिए आप डायग्राम में आप देखिए, पहला है अपसारी, समवर्ती या रचनात्मक प्लेट। अपसारी, समवर्ती या रचनात्मक प्लेट।
समवर्ती या रचनात्मक प्लेट। तो ये जो प्लेट है, ये देखिए, जहाँ पर दो प्लेटें एक दूसरे से विपरीत दिशा में गति करें, तो जहाँ दो प्लेटें एक दूसरे से विपरीत दिशा में गति कर जाएँ, गति करती हूं, उसे कहते हैं अपसारी या समवर्ती या रचनात्मक प्लेट किनारा। तो जैसे दो प्लेटें एक दूसरे से विपरीत दिशा में गति करती हैं तो नीचे से मेघमा या चट्टानों पर दबाव हटता है, दबाव हटते ही उनका जो गलनांक है वो कम हो जाता है, यानी उनका मेल्टिंग पॉइंट जो वो कम हो जाता है और वो चट्टानें पिघल कर ऊपर की ओर उठती हैं और प्लेट किनारों पर आकर जमा होने लगती हैं। तो इसका मतलब यहाँ नई क्रस्ट का, जैसे वो प्लेट के किनारे पर आकर जमा होगा, नई क्रस्ट का निर्माण होता है, जिससे कि इसे हम कहते हैं रचनात्मक, यानी इस प्लेट को कहते हैं नई क्रस्ट का निर्माण होने की वजह से रचनात्मक प्लेट। देखिए यहाँ भी आप देखिए, इस डायग्राम में देखिए कि दो प्लेटें विपरीत दिशा में गतिशील हो रही हैं, तो विपरीत दिशा में गतिशील होने से मेघमा नीचे से ऊपर की ओर फ्लो करता है और प्लेट के किनारों पर आकर जमा हो जाता है, जिससे नई क्रस्ट का निर्माण होता है। प्लेट के किनारों में संवर्धन होता है, इसलिए इसको संवर्धी किनारा या रचनात्मक किनारा कहते हैं। दूसरी प्लेट होती है विनाशी या अभिसारी प्लेट, विनाशी या अभिसारी प्लेट। तो जहाँ पर दो प्लेटें एक दूसरे की ओर गति करती हैं, दो प्लेटें एक दूसरे की ओर गति करके आपस में आकर टकराती हैं, तो जहाँ दो प्लेटें एक दूसरे से आकर टकराएँगी उस स्थिति में क्या होगा कि भारी जिस प्लेट का घनत्व ज्यादा होगा, इस डायग्राम में आप देखिए दूसरे में, जिस प्लेट का घनत्व ज्यादा होगा वो प्लेट का किनारा नीचे चला जाएगा और इस स्थिति में 100 किलोमीटर की गहराई पर जाकर ये प्लेट का किनारा जो है वो पिघलने लगेगा, यानी मेगमा में कन्वर्ट होने लगेगा। इसका मतलब यहाँ प्लेट किनारे का विनाश हो रहा है, तो इस वजह से इसको विनाशी किनारा भी कहते हैं। और इस प्रकार की गति एक दूसरे की ओर प्लेट की गति को अभिसारी गति कहते हैं। और जहाँ पर ये प्लेट का किनारा नीचे जाकर ये पिघल रहा है, मेघमा बन रहा है, इसको बोलते हैं सबडक्शन जोन या क्षेपण मंडल। तो क्षेपण मंडल में जाकर प्लेट का किनारा पिघलता है और मेघमा का निर्माण होता है। तीसरा जो प्लेट का किनारा होता है वो होता है संरक्षी या शीयर प्लेट सीमा। तो इस तीसरे किनारे में क्या होता है कि प्लेटें जो हैं वो एक दूसरे से अगल बगल खिसक जाती है। यहाँ पर आप देखिए इस डायग्राम में कि इस प्लेट की गति इस तरफ है जबकि इसकी गति इस तरफ है, तो प्लेट्स जो है वो एक दूसरे से अगल बगल खिसक जाती है। यहाँ भी आप देखिए कि यहाँ पर इसकी गति इस तरफ है और इसकी गति इस तरफ है। अब ऐसी स्थिति में ना तो नीचे की जो चट्टानें थी उन पर से दबाव हटा, तो इस वजह से मेघमा का निर्माण उतना नहीं हुआ। और यानी इसका मतलब ये हो गया कि इस प्लेट के किनारे पर ना तो नई प्लेट के किनारे की रचना हुई और ना ही प्लेट का विनाश हुआ। इसका मतलब कि यहाँ पर इस किनारे पर प्लेट को संरक्षण मिला, तो इस वजह से इसको संरक्षी किनारा कहा जाता है। संरक्षी या शेर सीमा, शेयर प्लेट सीमा कहा जाता है। तो ये प्लेट की तीन तरह की बाउंड्रीज होगी, प्लेट की तीन तरह की ये किनारे हो गई। इन्हीं किनारों की वजह से या उनकी इन्हीं गति की वजह से कौन कौन सी? अपसारी गति, अभिसारी गति और शेर संचलन। इन्हीं तीन प्रकार के संचलन के कारण प्लेटों के किनारों पर अधिकांश विवर्तनिक घटनाएँ घटित होती हैं और इन्हीं विवर्तनिक घटनाओं को सामूहिक रूप से हम Plate Tectonic कहते हैं। चलिए नेक्स्ट प्लेट बाउंड्रीज। अब विश्व के मैप में हम देख लेते हैं कि प्लेटों की ये जो बाउंड्रीज हैं इनके बारे में देख लें। तो तीन तरह की प्लेट बाउंड्रीज होती हैं, अभी हमने जैसे बात की, एक तो होती है अपसारी, दूसरी अभिसारी और तीसरी संरक्षी या ट्रांसफॉर्म्स। तो आप इस डायग्राम में आप देखिए, विश्व के इस मैप में देखिए कि ये जो आप रेड कलर में देख रहे हो ये है कन्वर्जेंट यानी अपसारी, सॉरी अभिसारी प्लेट सीमा, अभिसारी प्लेट सीमा कन्वर्जेंट। तो आप देखिए रेड, जहां जहां रेड किनारे आपको देख रहे हो, एशिया की ये जो प्लेट आप देख रहे हो, एशिया, एशियाई प्लेट, एशियाई प्लेट का पूर्वी किनारा जो है वो अभिसारी प्लेट सीमा है। इसी तरह से आप ये देखिए एशियाई प्लेट, एशियाई प्लेट का जो पूर्वी किनारा है वो अभिसारी सीमा है। ऑस्ट्रेलियन प्लेट का ये उत्तरी किनारा है, इसको भी आप देखिए, ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट का ये भी अभिसारी सीमा है। तो जहां जहां आप ये अंटार्कटिकन प्लेट का ये जो एशियाई प्लेट का ही पार्ट है, अंटार्कटिका अटलांटिक महासागर में आप ये देखिए, सॉरी पैसिफिक महासागर में ये भी इसी का ही पार्ट है। और जहां कहीं भी प्रशांत महासागर का ये पार्ट आप देखिए दक्षिण अमेरिका के साथ साथ लगा, ये भी अभिसारी प्लेट सीमा है। एशियाई प्लेट और जहां पर एशियाई प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और अफ्रीकन प्लेट आपस में एक दूसरे से टकरा रही है, ये भी अभिसारी प्लेट सीमा है। और दूसरा डाइवर्जेंट यानी अपसारी प्लेट सीमा, तो अपसारी प्लेट सीमा आप देखिए इसका मेन एग्जांपल जो है वो है मध्य अटलांटिक कटक में। तो देखिए ये मध्य अटलांटिक कटक के साथ साथ यहाँ ये आप देखिए ये डाइवर्जेंट जो है प्लेट किनारा है, यानी यहाँ पर यूरेशियन प्लेट और अफ्रीकन प्लेट की गति यूं है इस तरफ पूर्व की ओर, और अमेरिकन प्लेट की गति पश्चिम की ओर है, तो दोनों एक दूसरे से दूर जा रही हैं, तो ये अपसारी किनारा है। तो यहाँ पर यानी इस अपसारी किनारे पर शांत तरीके से मेघमा आता है और प्लेट किनारे पर आकर जमा हो जाता है, तो नई क्रस्ट का निर्माण यहाँ होता है। तो ये रचनात्मक प्लेट हुई। और दूसरी जो ये हमने अभिसारी प्लेट सीमा की है, जैसे कि अफ्रीकन प्लेट और यूरेशियन प्लेट है, ये दोनों आपस में एक दूसरे से आकर यहाँ टकराती हैं, तो इससे क्या होता है कि जो बाहरी प्लेट है वो नीचे चली जाती है और सबडक्शन जोन में जाकर उसका वो पिघल जाती है, मेघमा बन जाती है, उसका विनाश होता है। तो ये विनाशी किनारा, तो रेड में जितने भी दिखाए गए हैं वो विनाशी किनारे हो गए, और ये जो व्हाइट में दिखाए गए हैं ये आपके अपसारी या रचनात्मक किनारे हो गए, और तीसरे होते हैं ट्रांसफॉर्म्स किनारे। तो ये मिश्रित रूप में मिलते हैं इनके बीच बीच में। अब देखिए जो ये अपसारी किनारा है, खास करके मध्य अटलांटिक कटक में, इसमें भी कहीं कहीं पर ये कलर आप देख रहे हो। तो ये मिश्रित रूप में कहीं कहीं पाए जाते हैं, जहाँ पर की प्लेटें एक दूसरे से अगल बगल खिसकती है आजू बाजू खिसक जाती है, इसे ना तो प्लेट का विनाश होता है, ना ही नई प्लेट का निर्माण होता है, नई क्रस्ट का निर्माण होता है। तो इसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्म्स या संरक्षी किनारा। तो ऐसे प्लेट के किनारों पर भ्रंश का निर्माण होता है, फोल्ड्स का निर्माण हुआ करता है। और जो दूसरे प्रकार के यानी विनाशी और जो रचनात्मक प्लेट है, उनके किनारों पर ज्वालामुखी घटनाएँ अधिक घटित होती है। हालाँकि जो ट्रांसफॉर्म जो बाउंड्रीज है, उनके किनारे पर भी ज्वालामुखी घटनाएँ होती हैं। तो तीनों प्रकार की जो प्लेट के किनारे हैं, उनके किनारों पर ज्वालामुखी घटनाएँ, भूकंप, ये आना सामान्य सी बात है। तो ये प्लेट के किनारे हुए। उम्मीद है आपको ये प्लेट और उसकी बाउंड्रीज और उसके किनारों के बारे में जो हमने आज बात की, प्लेटों के बारे में ये आपको समझ में आया होगा। तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.